हेलो दोस्तों, hindiaudiobookknwollege में आपका स्वागत है। Thinking Fast and Slow book एक बहुत ही बेहतरीन बुक है दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस बुक का हिंदी ऑडियो मैं अपने व्यूअर प्रतीक सिंह जी और नरेंद्र यादव जी के कहने पर लेकर आया हूं और मैं अपने चैनल की तरफ से उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने इस बुक के हिंदी ऑडियो के लिए आग्रह किया। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इस बुक के ऑथर दोस्तों DANIEL KAHNEMAN हैं, जो कि एक नोबेल पुरस्कार विजेता भी हैं और जिन्होंने बहुत ही रिसर्च के बाद ये निष्कर्ष निकाला है कि हमारे पास एक नहीं बल्कि दो दिमाग होते हैं, या यूँ बोलें कि हमारे दिमाग के दो पार्ट होते हैं। जी हाँ, यह सच है और यह बात आपको इस वीडियो के अंत तक पता चल जाएगी। इस बात को समझने के लिए आइए हम उनके द्वारा दी गई कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं। मान लीजिए एक बैट और बॉल की कीमत एक सौ दस रुपये है और बैट की कीमत बॉल से सौ रुपये ज़्यादा है, तो एक बॉल की कीमत कितनी होगी? खैर, तो आपने जवाब दे दिया, ओके। खैर, लेकिन अगर आपने ज़्यादातर लोगों की तरह तेज़ी से जवाब दिया होगा तो आपने बोला होगा दस रुपये, लेकिन यह सही जवाब नहीं है। सही जवाब पाँच रुपये है। आइए देखें कैसे। तो बैट और बॉल की कीमत साथ में मिला के हो गई एक सौ दस रुपये और मैंने कहा बैट की कीमत बॉल की कीमत से सौ रुपये ज़्यादा है, तो बॉल से बैट की कीमत सौ रुपये ज़्यादा होने के लिए बॉल की कीमत होनी होगी पाँच रुपये, यानी बैट और बॉल की कीमत एक सौ पाँच रुपये। समझ नहीं आया आपको? खैर, थोड़ा आराम से सोचिए, समझ आ जाएगा। चलिए छोड़िए, ये सवाल आप बाद में समझ लीजिएगा। मैं आपको किसी और तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए एक पेड़ के पास घोड़ा खड़ा है और घोड़े के गले में पाँच फुट लंबी रस्सी बंधी हुई है। ध्यान से सुनिएगा मेरे सवाल को। मान लीजिए कि एक पेड़ के पास घोड़ा खड़ा है और घोड़े के गले में पाँच फुट लंबी रस्सी बंधी हुई है और वहाँ से पचास फुट की दूरी पर घास है।
तो अब मैं आपसे ये पूछ जानना चाहूँगा कि अगर घोड़े को वो घास खाना है तो घोड़े के गले में बंधी रस्सी खोलनी पड़ेगी या नहीं? इस सवाल का जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकंड हैं। तो सोचिए। हाँ तो आपका जवाब क्या था? मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपने यही सोचा होगा कि घोड़े के गले की रस्सी खोलनी पड़ेगी, जबकि ऐसा नहीं है। आप ध्यान से सवाल को दोबारा वीडियो को पॉज करके या बैक करके सुन लीजिएगा। मैंने कहा कि घोड़े के गले में पाँच फुट लंबी रस्सी बंधी है और पचास फुट की दूरी पर घास रखा है, तो रस्सी गले में बंधी है, ना कि घोड़ा पेड़ के साथ बंधा है। यहाँ ध्यान देने वाली बात है। अगर रस्सी गले में बंधी है, सिर्फ गले में, और वो रस्सी पेड़ से नहीं बंधी, तो घास चाहे पचास फुट दूरी पे हो या पाँच सौ फुट दूरी पे, घोड़ा जाके आसानी से खा लेगा। तो दोस्तों, ये जो जवाब आपने दिया वो अपने फास्ट thinking से दिया, यानी अपने दिमाग के सेकंड पार्ट से। फास्ट thinking थोड़ी सी जानकारी और अनुभवों के आधार पर ही अपना फैसला सुना देता है, इसलिए इसको थोड़ा आलसी भी कहा गया है। कहने का मतलब है कि हमारे ब्रेन के, दिमाग के दो पार्ट होते हैं, यह तो आप जान ही चुके हैं। फास्ट thinking थोड़ा आलसी किस्म का होता है, यह हालात और परिस्थिति पर बिना गौर किए और पूरी तरह समझे बिना ही इसका जवाब दे देता है या इसके परिणाम पर कूद पड़ता है, सिर्फ थोड़ी सी जानकारी के आधार पर। आइए एक बार फिर से समझते हैं। मैं आपको एक सेंटेंस देने जा रहा हूँ पढ़ने के लिए और इसको आपको सिर्फ पंद्रह, दस से पंद्रह सेकेंड में पढ़ना है। तो रेडी हैं? बताइए यह क्या लिखा है। ओके, तो आपने रीड कर लिया। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपने पढ़ा होगा कि शादी के लिए एक खूबसूरत लड़की की ज़रूरत है, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि आप गलत हैं, जबकि ऐसा नहीं है। वहाँ पर लिखा है शादी के लिए एक खूबसूरत लकड़ी की ज़रूरत है। जी हाँ, मैं इसी को कह रहा था कि यह दिमाग थोड़ा आलसी किस्म का होता है, क्योंकि यह थोड़ी सी जानकारी और अनुभव के आधार पर ही अपना फैसला सुना देता है, जो कि फास्ट thinking के बेस पर है। फास्ट thinking हमेशा बुरी नहीं होती, पर कई मामलों में हमें स्लो thinking को ही अपनाना चाहिए। दो सिस्टम। जब आप में किसी चीज़ को समझने की समझ हो तो आप इस बारे में सोचते हैं। इस प्रक्रिया को समझने के लिए इस मॉडल पे विचार करें, जिसके हिसाब से लोग अपने दिमाग में दो सिस्टम लागू करते हैं। सिस्टम वन, यह एक मेंटल प्रोसेसिंग है जो आपकी भावनाओं को पढ़ता है, जो कि एक ऑटोमेटिक स्किल का संचालन करता है। जैसे कि आप गाड़ी चला रहे हैं या चार और चार को प्लस करना, जोड़ना हो तो ये काम आप आसानी से कर लेंगे, क्योंकि गाड़ी चलाना आपने सीखते सीखते बहुत अच्छे से चलाना सीख गए हैं और यह आपके सिस्टम वन यानी फास्ट thinking का हिस्सा बन गया है। वैसे ही फोर प्लस फोर, चार प्लस चार, एट को जोड़ना आसान है, क्योंकि यह अंक जोड़ छोटा है और आप इस जोड़ को बचपन से अब तक कई बार जोड़ चुके हैं। और यही मैं आपसे कहूँ कि आप 75 मल्टीप्लाई फोर्टी सिक्स, पचहत्तर गुणे छियालीस कितना होगा, तो आप सोचने लग जाएंगे और आपको इसको सॉल्व करने में काफ़ी टाइम लगेगा। हो सकता है आप अपना कैलकुलेटर निकाल लें या फिर सोचना छोड़कर सिर्फ मेरे आंसर की वेट करें। इसमें आप अपना ध्यान केंद्रित करते हैं। चलिए इसको एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आपको एक फॉर्म भरना है, चाहे वो इनकम टैक्स का या रेलवे में जॉब का या किसी और जॉब का, तो आप यहाँ सोच सोच कर, समझ समझ कर प्रयास करेंगे। यहाँ आप अपने सिस्टम टू यानी स्लो thinking, धीमी सोच का इस्तेमाल कर रहे हैं। स्लो thinking, धीमी सोच प्रयासों से ज़्यादा प्रयास करवाता है। जैसे कि आप कॉम्प्लिकेटिव मैथ के सवालों को सॉल्व करना, भीड़ में किसी एक इंसान को ढूंढना। सिस्टम टू की प्रोसेसिंग जो कि धीमी है, लेकिन फार्मल लॉजिक या गहरे सवाल को सॉल्व करने के लिए इसकी आवश्यकता है। हम ज़्यादातर सिस्टम वन की दुनिया में रहते हैं, यानी हम ज़्यादातर यूज़ सिस्टम वन का करते हैं जो जल्दी फैसला लेता है।
दरअसल आप सिस्टम टू में यानी धीमी सोच में, स्लो thinking में एक कार्य के बारे में तर्क कर सकते हैं, थक कर विचलित हो सकते हैं। अगर आप आसान रास्ते पर चलते हुए कुछ आसान कर रहे हैं तो आप सिस्टम वन का प्रयोग कर रहे हैं, यानी फास्ट thinking का प्रयोग कर रहे हैं। सिस्टम टू आपके प्रयास को बनाए रखने के लिए होता है। अब मान लें कि आपको एक बहुत ही मुश्किल सवाल पूछा जाए तो आप रुक सकते हैं, आपका दिमाग अतिरिक्त बोझ नहीं झेल सकता। मान लें कि अगर आपसे कोई टू का टेबल पहाड़ा सुनाने को कहता है तो आप सिस्टम वन का प्रयोग करके सुना देंगे, क्योंकि वो आप पहले से जानते हैं या इजी है। लेकिन अगर आपसे कोई 96 यानी छियानवे का टेबल पहाड़ा सुनाने को कहता है तो आपको वहाँ सिस्टम टू का इस्तेमाल करना होगा, यानी धीमी सोच का, स्लो thinking का, क्योंकि वहाँ आपको थोड़ा रुक कर सोचने की ज़रूरत पड़ेगी। एक लैब स्टडी के अनुसार पता चला है कि सिस्टम टू यानी स्लो thinking बॉडी के ग्लूकोज स्तर को कम करती है, क्योंकि हमें सोचने में ज़्यादा एनर्जी लगती है, हमारा दिमाग ज़्यादा एनर्जी एब्जॉर्ब करता है। अगर आप की बात का हल या कोई ज़रूरी बात का फैसला लेना चाहते हैं ज़्यादा सोच विचार करके, तो आप जल्दी थका हुआ महसूस करेंगे या हो सकता है कि आपको नींद भी आने लगे। सिस्टम वन को स्ट्रेट फॉरवर्ड कूदना पसंद है, यानी जल्दी जवाब देना पसंद है, भूले भले ही उसका जवाब या जानकारी गलत हो। चलिए सिस्टम वन को समझने के लिए एक एक्सपेरिमेंट और करते हैं। आप दो शब्द लीजिए, एक शब्द लें, दो या एक शब्द लीजिए और इसकी एक इमेज बनाइए जिनसे शारीरिक प्रतिक्रिया होती है। जैसे यदि मैं आपको शब्द खाने से अवगत कराया कराऊंगा और खाने पीने की बातें करूंगा और उसके बाद आपको बोलूंगा कि इस शब्द को पूरा कीजिए जो आपके स्क्रीन पर है, तो जाहिर है आप इसको सूप से पूरा करेंगे, यानी एस ओ यू लिखेंगे आप पी, सूप से पूरा करेंगे। और यदि पहले आपसे मैं नहाने धोने या शरीर को साफ रखने की बात करता और फिर आपको इसे पूरा करने को कहता तो आप इसे सौंप से पूरा करते, यानी S H O A P.
ये प्रवृत्ति या लक्षण सिस्टम वन की निशानी है, जो कि दुनिया में या आपके जीवन में पहले हो चुकी घटनाओं को इकट्ठा करना है। मान लें कि महेश नाम का एक आदमी है और उसकी कोई दुकान है और कोई ग्राहक उसके पास आया और किसी बात पर उनकी बहस हो गई और ग्राहक और महेश में लड़ाई हो गई, जबकि गलती ग्राहक की थी। चलो, यह मामला ठंडा हो गया, लेकिन फिर दो दिन बाद फिर से महेश की किसी ग्राहक से लड़ाई हो गई और आपको पता नहीं है कि गलती किसकी है, पर इत्तेफाक से इस बार भी गलती ग्राहक की ही होती है। चलो, जैसे भी मामला ठीक हो गया, लेकिन फिर दो चार दिन बाद उसी दुकानदार महेश की लड़ाई किसी और ग्राहक से होती है, तो आप देखते ही बोलेंगे कि महेश यानी दुकानदार की आदत ही झगड़ालू है, वह हर किसी से लड़ता है। पर इत्तेफाक से इस बार भी गलती ग्राहक की ही होती है। ये सारी बातें सिस्टम वन से हम सोचते हैं, यानी फास्ट thinking से, बिना हालात को समझे और उसको जाने। क्योंकि जो आपने अनुमान लगाया कि महेश की आदत ही ऐसी है, बिना कुछ सोचे समझे, ये गलत है। पर ये जो फैसला आपने लिया वो भी बिना सोचे समझे। हम में से ज़्यादातर लोग सिस्टम वन का ही इस्तेमाल करते हैं। आधी अधूरी बातों को जानने से ही हमारे सिस्टम वन को लगता है कि इसको पूरी कहानी मिल गई है और यह अपना फैसला देने को तैयार हो जाता है। मान लें कि आप किसी अजनबी आदमी से मिले और पहली मुलाकात या दो चार बातों से ही आप इम्प्रेस हो गए और आपको लगने लगता है कि यह बहुत ही अच्छा इंसान है। फिर कुछ ऐसा होता है कि आप यह कहने पे मजबूर हो जाते हैं कि नहीं, वो ऐसा नहीं कर सकता या मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। यह नतीजा सिस्टम वन की वजह से हुआ। दिमाग के इन दो हिस्सों हिस्सों सिस्टम वन और सिस्टम टू यानी thinking slow and thinking fast का जिक्र लेखक ब्रायन ट्रेसी ने भी अपनी बुक गेट स्मार्ट में किया है। वो समझाते हैं कि किस तरह आपको कुछ मामलों में धीमी सोच यानी स्लो thinking अपनानी चाहिए। वैसे वैसे अगर आपको गेट स्मार्ट बुक की हिंदी ऑडियो चाहिए तो आप उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से ले सकते हैं, जिस पर मैं ऑलरेडी ही वीडियो बना चुका हूँ।
इस बुक से आप और भी बहुत कुछ सीख सकते हैं कि कैसे इस बदलती दुनिया में अपनी सोच को स्मार्ट बनाकर आप कामयाब या सफल बन सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि thinking Fast and slow के बारे में वे हमें क्या सिखाते हैं। वे कहते हैं कि वे कहते हैं स्लो thinking के बारे में, यानी धीमी सोच के बारे में। आपको अपने भीतर यह आदत डाल लेनी चाहिए कि जिन क्षेत्रों में धीमी सोच की आवश्यकता हो, वहाँ आप अपनी सोच की गति धीमी रखें। वे कहते हैं कि लेखकों ने दिखाया कि दिखाया है कि हम किस तरह सूचना ग्रहण करते हैं और आंशिक जानकारी, चुने हुए आंकड़ों आदि के आधार पर ऐसी जानकारी पाना चाहते हैं जिस पर विश्वास करने के बारे में हमने पहले से ही निर्णय ले लिया है। अगर कोई अहम निर्णय हमारे काम या जीवन पर सकारात्मक या नकारात्मक प्रभाव डालने जा रहा है तो हमें उसके बारे में अपनी सोच को थोड़ा धीमा रखना होगा ताकि कोई भी फैसला हड़बड़ाहट में ना लिया जाए। इस काम को करने का सादा सा तरीका यही होगा कि आप स्वयं से लगातार यह सवाल करें, हम कैसे जानते हैं कि यह सच है? किसी भी सूचना को अपने निर्णय का आधार बनाने से पहले देखना होगा कि वह सच भी है या नहीं। वे कहते हैं कि चिंतन की दो शैलियाँ, यानी slow thinking and fast thinking, यानी तेज सोच बनाम धीमी सोच। तेज सोच बनाम धीमी सोच का आप चिंतन की दो शैलियाँ मान सकते हैं। जब हम तेज़ी से सोचते हैं तो सूचना को अपने सहज ज्ञान के बल पर तेज़ी से प्रोसेस करते हैं, जैसे भीड़ से भरी सड़क पर कार चलाने का निर्णय। हम उस समय अपनी प्रतिक्रिया या प्रत्युत्तर के लिए कोई खास विचार नहीं करते। हमारी अधिकतर गतिविधियों जैसे बातचीत जैसे बातचीत, भेंट, रोज़मर्रा का जीवन, खरीदारी आदि के लिए तेज सोच ही सटीक और आवश्यक है। यहाँ नतीजे इतने मायने नहीं रखते। जहाँ नतीजे इतने मायने नहीं रखते, वहाँ आप फास्ट thinking अपना सकते हैं। कहने का मतलब है, तात्पर्य है कि मान लीजिए आप किसी रेस्टोरेंट में गए तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वहाँ आपने रोटी के साथ कौन सी सब्ज़ी का ऑर्डर दिया है, मटर पनीर या मिक्स वेज। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आपकी दुनिया में। यहाँ आप फास्ट thinking अपना सकते हैं, लेकिन जीवन के कई दूसरे क्षेत्रों में हमें धीमी सोच की आवश्यकता होगी। अगर हम मनचाहे परिणामों के साथ दीर्घकालीन निर्णय लेने हैं तो वहाँ धीमी सोच न केवल आवश्यक है बल्कि अनिवार्य हो जाती है।
लेखक ने यह भी कहा है कि अधिकतर लोग यही भूल करते हैं कि वे अपने जीवन से जुड़े दीर्घकालीन निर्णयों पर बहुत जल्दी विचार करने लगते हैं। यहाँ उन्हें अपनी सोच को थोड़ा समय देना चाहिए ताकि वे निष्कर्ष, ताकि वे सटीक निष्कर्ष पा सकें। उदाहरण के लिए, आपको कब लेना चाहिए स्लो thinking का सहारा? तो उदाहरण के लिए आप कॉलेज में कौन सा कोर्स लेंगे, अपने लिए कैसा कैरियर चुनना चाहते हैं, आप किस व्यक्ति से विवाह करना चाहते हैं और आप अपने धन को कैसे कमाना चाहते हैं, उसकी बचत और निवेश के लिए क्या करना चाहेंगे। इस तरह के निर्णयों के लिए आपको धीमी सोच यानी स्लो thinking की आवश्यकता होगी। कोई फैसला जितना ज़्यादा दीर्घकालीन होगा, आपको उस पर विचार करने के लिए उतना ही अधिक समय देना होगा। सारे तथ्यों और विकल्पों पर विचार करना होगा। कोई नया काम शुरू करने जा रहे हो तो वहाँ भी कुछ निश्चित क्षेत्रों में आपकी सोच की गति धीमी होनी चाहिए। आप किस उत्पाद या सेवा में विशेषज्ञता रखते हैं, आप किस तरह के ग्राहकों का ध्यान अपनी ओर खींचना चाहते हैं, आप अपने लिए उत्पादन, बिक्री, मार्केटिंग व वितरण के कौन से साधन चुनना चाहेंगे और आप कीमत और दामों से जुड़े निर्णय किस आधार पर लेंगे। ये सभी निर्णय आपके पूरे उद्यम की सफलता या असफलता तय कर सकते हैं। इसलिए इनके बारे में बहुत सोच समझकर यानी स्लो thinking का ही सहारा लें। अगर कोई आपको किसी अहम यानी खास फैसले पर तुरंत निर्णय लेने को विवश करे तो आप कह सकते हैं, अगर आप तत्काल उत्तर चाहते हैं तो मेरी ओर से ना है, पर अगर आप मुझे सोचने का समय देंगे तो मेरा उत्तर थोड़ा अलग भी हो सकता है। एक बड़ी कंपनी बेहतर सेल्स कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए जाने, जानी जाती थी और वो इसके लिए स्लो thinking का सहारा लेती थी। आइए जानें कैसे। किसी बड़ी कंपनी का सबसे बड़ा सेल्स प्रबंधक अपने यहाँ बेहतर सेल्स कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए जाना जाता था। उससे पूछा गया कि उसकी इस नियुक्ति की सफलता का राज क्या था। उसने कहा, बहुत सादी बात है, मैं बत्तीस दिन के नियम का अभ्यास करता हूँ। भले ही कोई प्रत्याशी मुझे कितना भी पसंद क्यों ना आए, पर उसे काम पर रखने का निर्णय लेने से पूर्व मैं बत्तीस दिन तक प्रतीक्षा करता हूँ। जो व्यक्ति अपनी पहली या दूसरी भेंट में बहुत कमाल का लगता है, वह अक्सर कुछ समय बाद अपनी कमजोरियों और चरित्र के दोषों के साथ सामने आ जाता है और इस तरह वह लंबे समय के लिए अनुपयुक्त हो जाता है।
अधिकतर सफल कंपनियाँ और प्रबंधक इस नियम के अलग-अलग संस्करणों का प्रयोग करते हैं। उन्हें एहसास है कि अगर उन्होंने किसी गलत व्यक्ति को काम पर रखा तो यह उनके लिए कितना भारी पड़ सकता है। यही नियम व्यावसायिक साझेदारियों और अनुबंधों पर भी लागू होता है। ऐसी भी और बहुत सी जानकारी ब्रायन ट्रेसी अपनी बुक गेट स्मार्ट में थिंकिंग स्लो एंड फास्ट के बेस पर देते हैं और और भी बहुत सी रोचक तथ्यों पे बात करते हैं। तो अगर आप इस बुक को, बुक की ऑडियो चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से या ऊपर आई बटन से या वीडियो ख़त्म होने के बाद एंड स्क्रीन से इसका लिंक ले सकते हैं। तो चलिए वापस thinking Fast and slow के लेखक DANIEL KAHNEMAN हमें क्या कहते हैं। DANIEL KAHNEMAN कहते हैं कि ज़्यादातर मीडिया कर्मी दुर्घटनाओं और आपदाओं जैसी नाटकीय खबर दिखाते हैं जो कि पूरी तरह सच नहीं होती पर बहुत ही डरावनी होती है, जबकि ऐसा नहीं होता। इससे ज़्यादा नुकसान पोल्यूशन और पानी से होने वाले आम खतरे होते हैं जिसके बारे में हम अवेयर नहीं होते, क्योंकि मीडिया कर्मी को इन सबसे ज़्यादा फुटेज नहीं मिलती, इसलिए वो ये नहीं दिखाते। तीसरा, ओवर कॉन्फिडेंस। लोग कहानियों से अर्थ प्राप्त करते हैं जो सदाचार और कौशल जैसे व्यक्तिगत विशेषताओं पर जोर देते हैं, लेकिन लक और किस्मत जैसी बातों को छोड़ देते हैं। ऐसे फैक्ट को छोड़ देते हैं। लोग सफल होने वाली घटनाओं पे ध्यान केंद्रित करते हैं और असफल होने वाली घटनाओं को छोड़ देते हैं। यह तीव्र आशावाद अर्थव्यवस्था के लिए कई मायनों में उपयोगी है, क्योंकि इंटरप्रेन्योर और इन्वेंटर हर समय कारोबार शुरू करते हैं भारी बाधाओं के बावजूद। दोस्तों, यहाँ लेखक यह समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें अपनी हार से ज़्यादा जीत की इच्छा होनी चाहिए। हमारा ध्यान किस वजह से हम हार सकते हैं उस पर नहीं होना चाहिए, बल्कि किस वजह से हम जीत सकते हैं उस पे होना चाहिए। लेखक कहते हैं कि 80% अमेरिकी इंटरप्रेन्योर पर स्टडी की गई उनके कि उनके हारने के कितने चांस हैं। उनके नए बिजनेस में पूरी तरह से एक तिहाई ने यानी 60% ने कहा कि असफल होने का उनका मौका जीरो प्रतिशत था।
दोस्तों, यहाँ मैं आपको बता दूँ कि इसी बात को लेखक ब्रायन ट्रेसी ने अपनी पुस्तक the twenty one success secret of self made millionaire में कहा है कि यदि आप यह जान जाएँ कि आप किसी भी काम में सफल हो सकते हैं तो वो कौन सा काम है जो आप करना चाहेंगे। अगर इस वीडियो का लिंक भी आप चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ऊपर आई बटन पर भी मिल जाएगा और एंड स्क्रीन पर भी, यानी ये वीडियो ख़त्म होने के बाद भी मिल जाएगा। वो भी एक बेहतरीन बुक है दोस्तों। हम्म, दोस्तों नंबर फोर, विकल्प सिस्टम वन यानी फास्ट thinking पर प्रभाव होता है कि लोग कितनी आसानी से अपनी इंट्यूशन और वैलिडिटी जानकारी यानी अपनी जानकारी का आकलन करने की सिस्टम वन पर प्रभाव होता है कि लोग कितनी आसानी से अपनी इंट्यूशन एंड वैलिडिटी यानी जानकारी का आकलन करते हैं कि जिसका अर्थ है कि सभी एक्सपर्ट यानी सभी एक्सपर्ट हमेशा महान सलाह नहीं देते। इसका मतलब है कि एक्सपर्ट जो हमें सलाह देते हैं वो अपने एक्सपीरियंस, फीडबैक और अपने अनुभवों के आधार पर हमें सिखाते हैं, जबकि आपकी अपनी ज़िंदगी कैसी चल रही है ये सिर्फ आपको पता है और आप अपनी ज़िंदगी के कौन से क्षेत्र में क्या बदलाव करेंगे जिससे आपकी ज़िंदगी सफल हो, यह सिर्फ आप सोच सकते हैं। उदाहरण के तौर पर एक सफल बिजनेसमैन अपनी लाइफ में सीखी हुई बिजनेस स्किल्स और अनुभवों के आधार पर सफल बिजनेस करने का तरीका बताता है या उससे बिजनेस सफल बनाता है। इसी तरह एक एंथियो इसी तरह एक एनेस्थेसियोलॉजिस्ट सर्जरी के दौरान एक मरीज को सुरक्षित रखने के लिए निर्मित तत्काल मेडिकल प्रक्रिया पर निर्भर करता है। रिस्क और वैल्यू के बारे में भी निर्णय लेने के दौरान आप विशेष रूप से स्पष्ट सोच का सामना कर रहे हैं। आप 200 डॉलर जीतने की तुलना में 100 डॉलर अधिक खोने से नफरत करते हैं, लेकिन लेकिन फाइनेंशियल ट्रेडर्स हानिकारक भावनाओं को कम प्रदर्शित करते हैं सिस्टम वन का अधिक प्रयोग करके। नंबर पाँचवा, टू सिस्टम्स। जैसे ही दो सिस्टम आपके मन में बातचीत करते हैं, आपके एक्सपीरियंस के क्वालिटी पर दो अलग-अलग विचार टकराव करते हैं। सेल्फ एक्सपीरियंस से आए विचार आपके जीवन का हिस्सा है जो आपके जीवन में रहता है। सेल्फ रिमेम्बरिंग आपके जीवन का वो हिस्सा है जो आपके जीवन के सेल्फ एक्सपीरियंस से आए विचारों का मूल्यांकन करता है।
उनसे सबक खींचता है और भविष्य के बारे में निर्णय कराता है। जिन चीज़ों पे आप ध्यान देते हैं वे आपके लिए प्रमुख कारक है, जैसे शारीरिक गतिविधियाँ, जैसे दोस्तों के साथ बातचीत करना, हँसी मजाक करना। एग्जाम्पल के लिए आप टीवी देख रहे हैं या अपनी नौकरी या अपने स्वभाव के बारे में सोच रहे हैं। लेकिन बेस्ट बात यह है कि आप जिस पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं उसे बदल सकते हैं। फोकस आपके आत्म आकलन को आकार देता है। आप अपने दोनों सिस्टम से मिलके काम कर रहे हैं। ये सारी बातें समझने के बाद मैं आपको बस इतना कहना चाहूँगा कि हम में से हर कोई अपने दिमाग के दोनों पार्ट या यूँ कहें फास्ट thinking या स्लो thinking दोनों का उपयोग करते हैं। हमें बस थोड़ा अवेयर होना है, यानी थोड़ा जागरूक होना है। हमें अपने सोचने की प्रक्रिया पर ध्यान देना है। यदि हम अपने ज़िंदगी के कुछ महत्वपूर्ण फैसले लेते हैं जिसके फैसले से हमारी पूरी ज़िंदगी पर असर पड़ेगा, तो हमें स्लो thinking को अपनाना चाहिए। और यदि हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी से जुड़े फैसले लेते हैं जिसका असर हमारी ज़िंदगी के लॉन्ग टर्म पर नहीं होगा, तो हम फास्ट thinking को अपना सकते हैं। दोस्तों, चाहे स्लो thinking हो या फास्ट thinking, मैं आपको यही सलाह दूंगा कि दोनों के इस्तेमाल करते वक्त आप पूरी तरह यानी जागरूक रहें, अवेयर रहें। ओके दोस्तों, धन्यवाद। इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है। और हाँ दोस्तों, अगर वीडियो में कोई कमी है तो आप कमेंट करें और कमेंट करके लिखें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाले किसी भी अन्य वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। और हाँ दोस्तों, शेयर करें। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में। ओके, धन्यवाद।